सारांच में आपका हर्दिक स्वागत है आईए आज जानते हैं मदू मक्ही के डंक का इलाज आप घर पर कैसे कर सकते हैं लेकिन इससे पहले अगर आपने हमारे यूटूब चैनल सारांच को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरा आपसे निवेदिन है आप इसे सब्सक्राइब कर ले क्योंकि इसी के माद्यम से आप तक लेटस्ट जानकारियां पहुंचती रहेंगे मधू मक्ही का शहद जितना मीठा और फायदे मंद होता है उसका डंक उससे कहीं जादा खतरनाक और दर्दनाक होता है हालांकि हर किसी में इसके अलग-लग लक्षन देखे जाते हैं कुछ लोगों को तेज़ दर्द होता है तो कुछ में केवल सूजन आ जाती है कुछ में तो वह जगा लाल पड़ जाती है और कई बार बुखार भी आ जाता है ऐसा इसके डंक में जहर होने की वज़ा से होता है इसके डंक का असर या तो कुछ घंटे या एक से दो दिन तक रहता है आप चाहें तो मदुमक्की के डंक का इलाज घर पर ही कर सकते हैं आईए जानते हैं घर पर इलाज करने का तरीका सबसे पहले जितनी जल्दी हो सके इसके डंक को निकाल ले उसके बाद उस जगे को किसी एंटिसेप्टिक साबुन से धोकर कोई एंटिसेप्टिक क्रीम लगा ले बर्फ से भी सेख कर सकते हैं इससे जहर बहुत जादा नहीं फैलेगा और दर्द भी कम होगा बेकिंग सोडा अलकलाइन होता है इसलिए इसे लगाने से दर्द, खुजली और सूजन में राहत मिलेगी सिर्के के इस्तमाल से भी जहर का असर कम किया जाता है साथ ही ये दर्द, सूजन और खुजली में भी राहत पहुँचाएगा मदुमक्खी काट लेने पर शहद का इस्तमाल कीजिए इससे जहर नहीं फैलेगा और इसका एंटी बैक्टेरियल गुन संक्रमन बढ़ने से भी रोकेगा सफेद टूथपेस्ट लगाने से भी डंक के दर्द में राहत मिलती है ये जहर के अमलिय परभाव को कम करता है इसके इस्तमाल से दर्द और सूजन में भी राहत मिलती है तो ये थे मदुमक्खी के डंक के दर्द से बचने के घरेलू उपाए लेकिन अगर दर्द जादा हो तो डॉक्टर की सला जरूर ले ऐसे ही घरेली नुस्कों के साथ अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी धन्यवाद